Students welcome to my channel mathematics studies. आज मैं आपको B A B S C fifth semester की बुक है ना जो ग्रे ग्रुप एंड rings उसको स्टार्ट करवाऊंगी। तो हम चैप्टर फर्स्ट से इसको स्टार्ट करेंगे। तो मैं चैप्टर फर्स्ट है जो हमारा ग्रुप एंड सब ग्रुप उसका बेसिक आपको स्टार्ट करवाऊंगी आज। देखो, सबसे पहला टॉपिक पढ़ेंगे हम इसमें बाइनरी ऑपरेशन। हमें चैप्टर का नाम क्या है? Group and sub group. Sub group के बारे में आगे आएगा कि वो क्या होता है। आज हम ग्रुप के बारे में पढ़ेंगे कि कौन सी कौन सी प्रॉपर्टी होंगी, जब वो हमारी सेटिस्फाई होंगी तो वो हमारा क्या बन जाएगा? ग्रुप बन जाएगा। तो सबसे पहले तो जो जो फर्स्ट एक्सरसाइज है वो तो इस चैप्टर का बिल्कुल बेसिक है। हम फर्स्ट एक्सरसाइज से ही स्टार्ट कर रहे हैं ऑफकोर्स, तो उसका हम बेसिक देखेंगे। सबसे पहले है हमारा बाइनरी ऑपरेशन कि ऑपरेशन क्या होता है। मान लो हमारे पास जी कोई भी एक नॉन एम्प्टी सेट है, if G be any non empty set, ठीक है, हमारे पास कोई भी जी नॉन एम्प्टी सेट है तो जो हमारा देन अ फंक्शन स्टार इस तरीके का होगा। देखो जो ये स्टार होता है ना, ये गोला नहीं, सिर्फ और सिर्फ ये स्टार, जो हमारे ये स्टार है वो हमारा क्या होता है? बाइनरी ऑपरेशन। ये हमारा क्या होता है? बाइनरी ऑपरेशन। जो बाइनरी मतलब दो के बीच में लगेगा जो ऑपरेशन, वो क्या होगा? बाइनरी ऑपरेशन, ठीक है। इस तरीके से है सच दैट कि जैसे स्टार है, हमने इस तरीके से डिफाइन कर रखा है जी। ये हमारी क्या होती है? कार्टेशियन प्रोडक्ट। कार्टेशियन प्रोडक्ट के बारे में अभी बताती हूँ मैं आपको, पहले इसके बारे में देखो कि बाइनरी ऑपरेशन क्या है कि हमारे पास जी कोई भी नॉन एम्प्टी सेट है तो जो हमारा फंक्शन होगा ना स्टार, वो हम इस तरीके से डिफाइन करें जैसे G cross G give rise to G, मतलब हमने इसमें से कोई एलिमेंट लिया, इनमें से कोई एलिमेंट लिया, और जब हमने उन दोनों के ऊपर ये स्टार ऑपरेशन अप्लाई किया ना, तो हमारा जो आंसर आया वो भी इस जी के अंदर लाई कर गया, तो वो हमारा कैसा ऑपरेशन हो जाएगा? बाइनरी ऑपरेशन। जैसे कि इफ़ अगर मैंने ए और बी लिया कोई जी के अंदर से, और अगर ए स्टार बी भी हमारा जी के अंदर बिलोंग कर गया तो हमारा जो फंक्शन होगा वो कैसा होगा, जो ऑपरेशन होगा वो कैसा होगा, ये ऑपरेशन बाइनरी ऑपरेशन, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने नेचुरल नंबर का सेट लिया वन टू थ्री फोर, और जो ये बाइनरी ऑपरेशन है ना वो मुझे किस टाइप का दे रखा है? प्लस टाइप का, ठीक है। मतलब जो मेरा बाइनरी ऑपरेशन है ना वो क्या है? प्लस है। तो जैसे मैं इसमें से नेचुरल नंबर में से कोई दो एलिमेंट उठाऊँ, जैसे मैंने वन और टू उठा लिया, बिलोंग करा नेचुरल नंबर के अंदर, तो वन प्लस टू करूँगी मैं, तो वो किसके अंदर ही बिलोंग करेगा? नेचुरल नंबर के अंदर ही बिलोंग करेगा। थ्री नेचुरल नंबर है, तो ये मेरा कैसा ऑपरेशन हो गया? बाइनरी ऑपरेशन हो गया, ठीक है।
अगर मैं जैसे नेचुरल नंबर का ही सेट लूँ वन टू थ्री फोर और मैं उस पर क्या लगाऊँ? माइनस ऑपरेशन लगा दूँ, ठीक है? मतलब मैंने इसमें से और इसमें से जैसे वन और टू उठाया नेचुरल नंबर का सेट है और वन माइनस टू किया तो आंसर क्या है? माइनस वन, जो कि नेचुरल नंबर के अंदर तो बिलोंग कर ही नहीं नहीं रहा। मतलब मैंने इन दोनों में से कोई नेचुरल नंबर के सेट में से कोई एलिमेंट उठाए और उनका सब्ट्रैक्शन किया, वो नेचुरल नंबर के अंदर बिलोंग ही नहीं किया तो जो ये नेगेटिव, ये जो माइनस है ना, ये हमारा बाइनरी ऑपरेशन नहीं हुआ, ठीक है? मतलब जैसे हम उसी सेट के अंदर से दो एलिमेंट उठाएँगे, अगर जो हमें ऑपरेशन दे रखा है, जैसे हमें बाइनरी ऑपरेशन प्लस दे रखा, हमने उन दोनों को प्लस किया, वो नेचुरल नंबर के अंदर ही बिलोंग कर गया तो तो वो हमारा बाइनरी ऑपरेशन है। लेकिन जैसे मैंने इन इन दोनों एलिमेंट को उठाया, अंडर अगर वो क्या बोल रखा है कि सब्ट्रैक्शन ऑपरेशन है तब बताओ, तो मैंने इनको सब्ट्रैक्ट किया तो नेचुरल नंबर के अंदर आया ही नहीं, मतलब जो ये हमारा ऑपरेशन है वो बाइनरी ऑपरेशन नहीं है। अब बीच में आया था कार्टेशियन प्रोडक्ट। देखो कार्टेशियन प्रोडक्ट वैसे तो आपने ट्वेल्थ क्लास में अच्छे से पढ़ रखी है कार्टेशियन प्रोडक्ट, फिर भी एक बार बता देती हूँ मैं क्या होती है ये कार्टेशियन प्रोडक्ट। जैसे ए और बी हमारे कोई भी दो नॉन एम्प्टी सेट दे रखी है नोट इक्वल टू फाइव, ठीक है। जैसे मैंने मान लिया ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी करना है, तो जैसे मान लो कि मुझे ए तो ये दे रखा है वन टू थ्री, ठीक है, और बी मुझे ये दे रखा है फोर फाइव, तो कार्टेशियन प्रोडक्ट किस तरीके से निकलती है हमारी, वन की फोर के साथ one comma four, one comma five, two comma four, two comma five, three comma four, three comma five. इस तरीके से हम क्या निकालते थे कार्टेशियन प्रोडक्ट। जैसे हमने ए क्रॉस बी निकाली, हम बी क्रॉस ए भी निकाल सकते हैं। देखो बी क्या है मेरा, मतलब four five cross one two three, हम ये भी निकाल सकते हैं, राइट। तो क्या आएगा four comma one, four comma two, four comma three, similarly five comma one, five comma two, five comma three. तो ये हो गया। जो हमारा ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए है वो जनरली इक्वल नहीं होते हैं। A cross B not equal to B cross A, okay. Generally ऐसे ही होता है कि हमारी इक्वल नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा बाइनरी ऑपरेशन का कंसेप्ट। इसके अंदर एक छोटी सी प्रोडक्ट आई थी कार्टेशियन प्रोडक्ट, ये मैंने आपको बता दिया कि इस तरीके से अगर हमारा कहीं हो तो हम कार्टेशियन प्रोडक्ट इस तरीके से निकालते हैं। अब बात आई हमारे चैप्टर का नाम क्या है, ग्रुप। अब होगा कि हम किसी भी फंक्शन को, मतलब कोई भी हमें दे रखा होगा, वो क्वेश्चन में ये बोलेंगे कि प्रूव करो ये ग्रुप है, या फिर ये बोलेंगे कि प्रूव करो ये ग्रुप नहीं है, तो हमें किस तरीके से पता चलेगा कि जो ये वैल्यू है वो ग्रुप है या नहीं है। तो उसके लिए हमारे पास कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं, तो सम प्रॉपर्टीज़ तो मैं आपको वो कराती हूँ। पहली प्रॉपर्टी होती है हमारी क्लोजर।
क्लोजर लॉ बोल लो, क्लोजर प्रॉपर्टी बोल लो, आपकी मर्जी है, ठीक है। अब जो मैंने बाइनरी किया था ना, कुछ इसी तरीके का आपका क्लोजर लॉ होता है, सिमिलर टाइप का, कि जैसे हमारे पास कोई जी एक नॉन एम्प्टी सेट दे रखा है, if G be any non empty set, ठीक है, दे रखा है हमें ये जी कोई भी नॉन एम्प्टी सेट, उसमें से क्या करना है, मैं इफ़ अगर मैं इसमें से कोई ए भी उठाऊं वो जी के अंदर बिलोंग कर रहा है, और अगर मैं उसके ऊपर कोई बाइनरी ऑपरेशन लगाऊं वो भी जी के अंदर बिलोंग कर जाए, तो वो हमारी कौन सी प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करेगा, क्लोजर प्रॉपर्टी को। मतलब हमें कोई भी जी दे रखा है, ठीक है, अगर मैं दो एलिमेंट उठाऊं जी के अंदर से और हमें जो भी ऑपरेशन दे रखा वो मैं ऑपरेशन लगाऊं और उसका आंसर फिर से जी के अंदर ही आ जाता है, तो वो हमारी कौन सी प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है, क्लोजर प्रॉपर्टी को, ठीक है। फॉर एग्जांपल वही जैसे नेचुरल नंबर का सेट था वन टू थ्री, और हमें जो ऑपरेशन दे रखा वो क्या दे रखा है, एडिशन ऑपरेशन, मतलब कि प्लस, ठीक है। तो जैसे मैंने इसमें से वन और टू उठाया, ए बी कोई भी दो एलिमेंट हमने जी के अंदर से उठाए थे, सिमिलर मैंने इन दोनों में से वन टू कोई नेचुरल नंबर का सेट उठाया, मैंने उन दोनों को ऐड किया, एडिशन है जैसे कि ए जैसे क्या है वन स्टार टू का क्या मतलब है कि वन प्लस टू करना है हमें, वो क्या आया थ्री, वो भी नेचुरल नंबर के अंदर बिलोंग कर रहा है, तो ये हमारे किसकी प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहा है, क्लोजर प्रॉपर्टी, हम लिख देंगे सो क्लोजर प्रॉपर्टी सेटिस्फाई, ठीक है। तो ये होती है हमारी closure property. Then next property होती है हमारी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, ठीक है। उसके अंदर क्या होता है, हमारे पास तीन एलिमेंट लेंगे हम, ए बी सी जी के अंदर से, ठीक है। वही लिख देना कि जी कोई भी नॉन एम्प्टी सेट है, नॉन एम्प्टी है तभी तो, नॉन एम्प्टी मतलब जो खाली नहीं है तभी तो उसके अंदर से हम एलिमेंट ले रहे हैं, अगर एम्प्टी होता तो एलिमेंट कहाँ से लेते, ठीक है। तो तीन एलिमेंट हमने जी के अंदर से लिए, अगर वो इस तरीके से हों, देखो पहले तो ये लिखना है A star B star C और A star B star C. पहले तो आपको इन दो के ऊपर ब्रैकेट लगा देनी है, फिर इन दोनों के ऊपर ब्रैकेट लगा देना है, ठीक है। मतलब अगर आप इन दोनों के ऑपरेशन लगा रहे हो फिर ए के साथ निकाल रहे हो तो उसका आंसर इन दोनों के ऊपर ऑपरेशन लगाने के बाद फिर सी के साथ लगा रहे हो, अगर सेम आता है तो वो हमारी कौन सी प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है। अगर हमारा एडिशन के अंदर हो और मल्टीप्लिकेशन के अंदर हो तो ये प्रॉपर्टी हमारी ऑलवेज सेटिस्फाई होती है। मतलब जैसे एडिशन है, A plus B plus C कर लो, C plus B plus A कर लो, कुछ भी कर लो ऑलवेज सेम ही मिलेगा। A into B into C कर लो A B into C into A करो तो वो हमारा ऑलवेज सेम होगा। तो जो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होती है ना यूजुअली एडिशन के लिए और मल्टीप्लिकेशन के लिए ट्रू ही होती है। ओके मतलब मेनली क्या होता है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी में हमें ये इसके इक्वल दिखाना होता है और अगर ये इक्वल आ गया तो हम क्या बोल देते हैं कि एसोसिएटिव प्रॉपर्टी is satisfy. Then हमारी एक थर्ड प्रॉपर्टी होती है, वो क्या होती है? Existence of identity. Existence of identity, ठीक है, ये है हमारी थर्ड प्रॉपर्टी। देखो क्या है आइडेंटिटी, मतलब इस आइडेंटिटी एलिमेंट को हम ई से डिनोट करवाते हैं। इसके अंदर फॉर ऑल हम कोई भी ए एलिमेंट उठा रहे हैं जी के अंदर से, अगर वहाँ पे there exist एप्सा एप्साइलन बोल नहीं कोई, अगर हमने एक कोई उठाया और उसके लिए हमारा कोई आइडेंटिटी एलिमेंट एग्जिस्ट हो गया जो कि किसके अंदर ही है, जी के अंदर है, तो वो हमारा क्या हो जाता है वहाँ पे कि हमारा जो आइडेंटिटी है वो एग्जिस्ट कर जाता है और रूल के अकॉर्डिंग वो हमारा क्या होना चाहिए, A star equal to A और E star equal to A. मतलब क्या है कि जैसे कि मतलब एक बार इसमें देखो, जैसे एडिशन ऑपरेशन हमें दे रखा है कि मैं ए में क्या ऐड करूं कि ए ही आ जाए ज़ीरो, ठीक है, तो जो इसकी आइडेंटिटी हुई ना वो क्या हुई हमारी ज़ीरो हुई, ठीक है। उसके बाद अगर हमारा मल्टीप्लिकेशन का है कुछ, जो ऑपरेशन है वो मल्टीप्लिकेशन का है, ए में मैं क्या मल्टीप्लाई करूं कि मेरा ए आ जाए वन, तो जो इसकी आइडेंटिटी है ई वो क्या हुई वन, समझ गए। तो ये है आइडेंटिटी हमारी। एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी क्या कहता है कि हमने कोई एलिमेंट उठाया ए जो कि जी के अंदर बिलोंग करा है, उसके लिए हमारी एक आइडेंटिटी एग्जिस्ट करेगी जिसके अकॉर्डिंग जो हमारा ए स्टार ई होगा वो ए के इक्वल होगा, या फिर आप बोल सकते हो ई स्टार ए भी ए के इक्वल होगा, ठीक है। तो ये है हमारा एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स। जब आपकी ई की वैल्यू आ जाए तो आप लिख देना कि जो आइडेंटिटी एलिमेंट है वो एग्जिस्ट करता है, आइडेंटिटी एग्जिस्ट लिख देना आपको, ओके। देन है आपकी fourth property existence of inverse, ये आपकी fourth property, okay. Fourth property में क्या है, वही कुछ इसका यूज़ होता है। अगर मान लो किसी क्वेश्चन में आपको ये भी बोल रखा है ना कि डायरेक्ट एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स निकालो, तो फिर भी आपको उसके लिए पहले इसकी नीड होगी ही, क्योंकि इसके अंदर हमें ई की वैल्यू की नीड होती है। देखो कैसे, अगर हमें ये बोल दिया एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स निकालो, तो हम क्या करेंगे, वही ए कोई एलिमेंट उठाएंगे जी से, तो वहाँ पे हमारा एक अनदर एलिमेंट बी एग्जिस्ट करेगा जो कि जी के अंदर बिलोंग करेगा, और जो ये बी है वो क्या है, ए का इनवर्स, या फिर हम बोल सकते हैं ए हमारा बी का इनवर्स बी है, ठीक है। क्या है, मैंने कोई ए एलिमेंट उठाया जी के अंदर से, और उसके लिए मेरा कोई बी एलिमेंट जो कि ए का इन्वर्स है वो एग्जिस्ट हो गया, किस तरीके से एग्जिस्ट होगा? Such that A star B equal to E और वो बी स्टार ए होगा। ठीक है? क्या है? ए स्टार बी और बी स्टार ए किसके इक्वल हो जाए? हमारे आइडेंटिटी के इक्वल। जो आइडेंटिटी की वैल्यू हमारी इस क्वेश्चन में आई थी ना, फिर वो मतलब जो इस पार्ट में आई थी वो इस पार्ट में हम वहाँ यही वैल्यू यूज़ कर सकते हैं। ओके, एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स हम किस तरीके से करेंगे कि हमारा A star B equal to हो जाए आइडेंटिटी के, या फिर बी स्टार ए इक्वल हो जाए आइडेंटिटी के, मतलब दोनों आइडेंटिटी के इक्वल होंगे। तो जो हमारा ए होगा वो बी का इन्वर्स कहेंगे हम उसको, और बी को हम बोल सकते हैं ए का इन्वर्स। ठीक है, तो इस तरीके से होता है। फॉर एग्जांपल अगर हमें इसका इन्वर्स निकालना है, मान लो जैसे <coughs> एडिशन वाले में, मान लो ये क्वेश्चन चल रहा है हमारा, एडिशन वाले में मेरा क्या आया था, आइडेंटिटी की वैल्यू ज़ीरो, ठीक है, ए प्लस बी, ठीक है। तो यहाँ से देखो क्या था हमारा आइडेंटिटी, वैसे इसको रहने दो अभी, वो क्वेश्चन में बताती हूँ आपको। अभी ये देखो एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स इतना आ गया समझ में। फॉर एग्जांपल अगर हमारा ये है, अगर हमें एडिशन का इनवर्स निकालना है कि टू इक्वल टू ज़ीरो है, तो मैं इसमें क्या ऐड करूँ कि मेरा ज़ीरो हो जाए। अगर मुझे एडिशन वाला इनवर्स चाहिए होता था, जब एडिशन में मैंने आपको बताया था ना आइडेंटिटी क्या होती है ज़ीरो, तो यहाँ पे ज़ीरो ही आएगा। तो मैं क्या ऐड करूँ टू में कि ज़ीरो हो जाए, माइनस ऑफ टू, मतलब इसका जो इनवर्स है वो क्या होगा माइनस ऑफ टू। अब मैंने बताया था मल्टीप्लिकेशन में जो आइडेंटिटी होती है वो किसके इक्वल होती है वन, तो इक्वल टू में बनाएगा। मैं टू में क्या मल्टीप्लाई करूँ कि बना जाए वन बाई टू, तो टू का इन्वर्स क्या हो गया मेरा वन बाई टू। इस तरीके से हमारे आएंगे इन्वर्स की वैल्यू। वैसे ये क्वेश्चन में तो बिल्कुल ही इजी हो जाएगा देखना तब आप। अभी बस आपको मेन मेन थोड़ा थोड़ा समझ आना चाहिए। मेन तो क्या है कि जैसे एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी में A star equal to A होगा, एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स में A star B equal to E और B star A equal to E होगा। इस तरीके से आपको ध्यान रखना है, ठीक है। देन हमारी एक लास्ट प्रॉपर्टी होती है, बहुत ईजी प्रॉपर्टी, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। इसके अंदर क्या होता है हमारा कि जी के अंदर से हमने दो एलिमेंट उठाए ए और बी जो कि बिलोंग करें जी के अंदर, और सच दैट हमारा ए स्टार बी अगर बी स्टार ए के इक्वल हो जाए तो जो हमारी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होती है वो सेटिस्फाई हो जाती है। ओके, जैसे हमें एडिशन वाला दे रखा है कि दो प्लस तीन भी हमारा पाँच होगा और तीन प्लस दो भी हमारा पाँच होगा, तो ये हमारा क्या हो जाएगा कम्यूटेटिव हो जाएगा। ओके, और क्वेश्चंस में आपको वैल्यू ही मिलेंगे, ऐसे ए बी मतलब ए बी भी मिल सकता है और वैल्यू भी मिल सकती है। ओके, तो ये था हमारा कुछ प्रॉपर्टीज़। अब क्या है, अगर हमारा ये बोल रखा हो आ, कि ग्रुप सेट, कि ये बताओ कि ये हमारा ग्रुप है या नहीं है, ठीक है। अगर वो हमारी closure law, associative property, existence of identity और एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स अगर उसके अंदर है तो वो हमारा क्या बन जाता है, ग्रुप। और अगर उसके अंदर मतलब ये चारों तो है ही और साथ में कम्यूटेटिव भी है वो, तो वो हमारा कौन सा ग्रुप बन जाता है, एबिलियन ग्रुप, ठीक है। अगर सिर्फ और सिर्फ चार प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है तो वो हमारा ग्रुप होता है, और अगर ये एक एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी कम्यूटेटिव को भी साथ में सेटिस्फाई कर देता है तो हमारा जो ग्रुप है वो कैसा बन जाता है, abelian group, abelian group, okay. तो ये है हमारे ग्रुप। और अगर सिर्फ दो प्रॉपर्टी सेटिस्फाई होती हो हमारी, एक तो क्लोजर की और एक एसोसिएटिव की, तो जो हमारा ग्रुप है वो क्या होगा, सेमी ग्रुप। क्या है, अगर पहली चार प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही हैं, अगर चार प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही हो तो वो ग्रुप होता है। अगर पांचों की पांचों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही है तो वो एबिलियन ग्रुप होता है। अगर सिर्फ पहली दो प्रॉपर्टी सेटिस्फाई होती है वो कौन सा ग्रुप होता है, सेमी ग्रुप, ओके। फिर है हमारे पास फाइनाइट ग्रुप और इनफाइनाइट ग्रुप, ठीक है। क्या है, फाइनाइट ग्रुप और इनफाइनाइट ग्रुप, बिल्कुल नाम से पता चल रहा है, मतलब जिसके अंदर if G has finite number of element, जो हमारा जी है ना, जी, अगर उसके अंदर फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं तो वो हमारा फाइनाइट ग्रुप होगा। जैसे जी मैं क्या ले रही थी पहले, जिस नेचुरल नंबर का सेट था वो कैसा था हमारा, इनफाइनाइट ग्रुप था, राइट। लेकिन अगर मैंने ऐसे ले लिया वन टू थ्री, ठीक है, इस तरीके से, तो वो मेरा क्या होगा, फाइनाइट ग्रुप। अगर जी मेरा फाइनाइट है तो वो फाइनाइट ग्रुप होगा, अगर मेरा जी इनफाइनाइट है तो वो इनफाइनाइट ग्रुप होगा। अब ऐसे लिख देते हैं ओ ऑफ जी, इसका मतलब होता है कि order of G. Order of G का क्या मतलब है कि कितने एलिमेंट हैं हमारे जी के अंदर, वही हमारा क्या हो जाता है, ऑर्डर ऑफ जी, मतलब number of elements in G ही हमारा क्या है, ऑर्डर ऑफ जी, ठीक है। अब इससे रिलेटेड हम क्वेश्चन करेंगे। वैसे तो आपका बेसिक में एक इसमें है एडिशन मॉडल और मल्टीप्लिकेशन मॉडल, लेकिन जब उसके क्वेश्चन आएंगे हम उस तभी करेंगे, उसका बेसिक मैं तभी कराऊंगी। अभी मैं इससे रिलेटेड जो है एक दो क्वेश्चन वो करा देती हूँ, ठीक है। देखो जो इस बुक के, इस एक्सरसाइज के जो एग्जांपल फर्स्ट और सेकंड है वो बिल्कुल डिट्टो है। बस फर्स्ट एग्जांपल में क्या है, हमारे एडिशन के रिस्पेक्ट में हमें ग्रुप प्रूव करना है, एबिलियन ग्रुप, और सेकंड में मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में। तो मैं आपको एडिशन वाला कराऊंगी, मल्टीप्लिकेशन वाले में बस मल्टीप्लाई आएगा तो वो आप देख लेना, ठीक है। तो पहले मैं ये करा देती हूँ आपको, show that Z is an abelian group with respect to addition. अब अगर मुझे एबिलियन ग्रुप प्रूव करना तो मुझे पांचों प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करवाना पड़ेगा। पहली प्रॉपर्टी मेरी क्या थी, क्लोजर प्रॉपर्टी, ओके।
देखो, क्या बोल क्लोजर प्रॉपर्टी में हमारा क्या होता था कि हम क्या लेंगे? ए और बी दो एलिमेंट उठाएँगे। ए और बी हम क्या लेंगे? दो एलिमेंट उठाएँगे ग्रुप के अंदर से। और अगर हम जब उनका ऑपरेशन लगाए, वो भी जी के अंदर आ जाए तो वो हमारा क्या हो जाएगा? क्लोजर प्रॉपर्टी। देखो क्या है। अब मैंने दो एलिमेंट उठा लिए। पहले तो लिख लो कि देखो क्या है जेड हमें प्रूव करना है तो हाँ लिख लो कि जेड तो हमारा of course non empty Z का मतलब क्या होता है हमारे इंटीजर। इंटीजर के अंदर हमारे क्या आते हैं, जैसे ज़ीरो वन टू थ्री और उनके नेगेटिव्स, ये होते हैं हमारे इंटीजर, ठीक है। अब क्या है कि मैं इंटीजर में से कोई भी दो मेंबर उठा लूँ, जैसे मान लो मैंने वन और टू उठाया, अगर मैं उनको ऐड कर दूँ तो आंसर कितना आएगा थ्री। तो थ्री भी तो मेरा क्या आया, इंटीजर आया। मतलब मैंने इंटीजर में से कोई दो मेंबर उठाए और वो उनको, उनके ऊपर अगर मैंने एडिशन लगाया तो मेरा किसके अंदर ही आया, वो जेड के अंदर ही आया, तो वो मेरी किसकी, कौन सी प्रॉपर्टी का सेटिस्फाई कर रहे हैं, क्लोजर प्रॉपर्टी को। लिख सकते हो आप कि जैसे मैंने ए और बी फॉर ऑल ए और बी में से मैंने जेड में से मैंने ए और बी दो मेंबर उठा लिए, ठीक है। ऑल्सो जो मेरा ए प्लस बी है वो किसके अंदर ही बिलोंग करेगा, जेड के अंदर। ऑफ कोर्स मैंने कोई भी इंटीजर उठाए तो उनका एडिशन भी इंटीजर ही होगा, ठीक है। तो हम लिख देंगे since sum of integer is also an integer so closure properties satisfy. Okay, आप यूँ लिखते हैं इसको। तो हमारी फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या होगी, सेटिस्फाई होगी कि मैंने कोई इंटीजर में से दो एलिमेंट उठाए, उनके ऊपर क्या लगाया, एडिशन लगाया, उन दोनों का ऐड किया तो वो भी क्या आ गया, इंटीजर आ गया। तो जो मेरी क्लोजर प्रॉपर्टी है वो क्या हो जाती है, सेटिस्फाई हो जाती है। देन नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या होती है, एसोसिएटिव। सीएटिव। इसके अंदर हमें क्या करना होता है, तीन मेंबर उठाने होते हैं, राइट। तो मैं क्या करूँगी, ए बी सी किसके अंदर से उठाऊंगी, जेड के अंदर से उठाऊंगी, ठीक है। तो उसके बाद मैंने आपको क्या बताया था, एबिलियन प्रॉपर्टी के अंदर इस तरीके से कुछ बताया था कि A star B star C किसके इक्वल होगा, A star B star C के इक्वल होगा, तो वो क्या प्रूव हो जाएगा, एसोसिएटिव। तो मैं ये दोनों निकाल के दिखाती हूँ, आप निकालना A star B star C इस तरीके से, ठीक है। अब स्टार का क्या मतलब है कि उनके बीच में क्या लग जाएगा, एडिशन लग जाएगा। तो इसको ओपन करो बी प्लस सी, फिर एक और स्टार है तो इसके ऊपर क्या लग जाएगा, A plus B plus C, ठीक है, ये आ गया। उसके बाद मेरे को क्या निकालना है, ये A star B star C, इसके ऊपर अगर मैं लगाऊं तो क्या आएगा मेरा, ए प्लस बी star C. अब इनके ऊपर ऑपरेशन लगाऊँ स्टार के नाम का बीच में प्लस, तो A plus B plus C. अब देखो ये वैल्यू और ये वैल्यू तो मेरी इक्वल आ गई, मतलब जो मेरा A star B star C था वो किसके इक्वल आ गया, A star B star C की। तो जो मेरा ये आ, क्या कौन सी प्रॉपर्टी है, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या हो जाती है, सेटिस्फाई। तो हम लिख देंगे so associative property is also satisfy, क्योंकि ये क्या हो गए, इक्वल हो गए। Then next हमारा क्या होता है, existence of identity. Existence of identity, ठीक है। एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी में मैंने क्या बताया था कि हमारा, हम एक ए एलिमेंट उठाएंगे जो कि जी के अंदर बिलोंग करता है, उसके लिए हमारा एक आइडेंटिटी आएगा, वो आइडेंटिटी हमें निकालना है, वो हमें बताना है कि वो एग्जिस्ट करता भी है या नहीं, क्योंकि इस क्वेश्चन में तो बोल रखा है कि शो करो ये ग्रुप है, तो मतलब करता ही होगा। तो जैसे ए बिलोंग कर रहा है, जी नहीं है, यहाँ पे हमारा इंटीजर्स का सेट है, तो जेड के अंदर हमारा ए बिलोंग कर रहा है, ठीक है। ऑल्सो हमें पता है इसके अंदर क्या होता है, एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स के अंदर प्रॉपर्टी के अंदर A star E equal to होता है ए। यहाँ पे हमारा स्टार जो बाइनरी ऑपरेशन वो क्या है, प्लस, तो ए प्लस ई हमारा किसके इक्वल होगा, ए के इक्वल। तो यहाँ से हमारा ई की वैल्यू कितनी आ गई, ज़ीरो। मतलब जो हमारा आइडेंटिटी है वो क्या हो गया इसके अंदर, ज़ीरो। तो आप यूँ भी लिख के दिखा सकते हो कि A plus zero equal to A, तो हमारा जो आइडेंटिटी है वो क्या आ गया, ज़ीरो। और जो आइडेंटिटी है वो किसके अंदर भी बिलोंग कर रहा है, हमारा इंटीजर के अंदर भी बिलोंग कर रहा है, तो जो हमारा आइडेंटिटी एलिमेंट है वो क्या कर जाएगा, एग्जिस्ट कर जाएगा। अब कहीं ये सोचो कि आइडेंटिटी तो आ गया, लेकिन जो आइडेंटिटी आया है ना वो इंटीजर के अंदर भी बिलोंग करना चाहिए। जैसे ज़ीरो है, ज़ीरो तो मेरा एक इंटीजर है, तो जो मेरी आइडेंटिटी है वो क्या कर गई, एग्जिस्ट कर गई। क्या करना होता है हमें, जैसे A star equal to A, अब स्टार का मतलब हमारे इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या है, एडिशन मतलब प्लस, तो A plus E equal to A हो गया। यहाँ से ई की वैल्यू आ गई मेरी ज़ीरो। अब जो ये ई आया है मेरा वो मेरा इंटीजर के अंदर भी बिलोंग करना चाहिए जो दे रखा है, तो जो मेरा आइडेंटिटी है वो क्या हो गया, एग्जिस्ट हो गया। अब नेक्स्ट हमें क्या निकालना है, existence of inverse. Existence of inverse में क्या होता है, हमारा कोई ए एलिमेंट है जेड के अंदर से उसका इनवर्स की वैल्यू हमें निकालनी होती है। उसके अंदर क्या है कि ए स्टार बी हमारा किसके इक्वल होता है, ई के इक्वल। अभी ई की वैल्यू तो मैंने पीछे निकाली थी, वो वैल्यू मेरी क्या आई थी, ज़ीरो, ठीक है। और स्टार का क्या मतलब है हमारा प्लस, तो A plus B equal to हो गया ज़ीरो। क्या निकालना है मुझे, इनवर्स, मतलब किसकी वैल्यू निकालनी है, बी की, वो क्या आ गई माइनस ऑफ ए, मतलब हमारा जो ए का इनवर्स है वो क्या आ गया, माइनस ऑफ ए, ठीक है। मतलब स्टार्टिंग में आप यूँ लिखना ना कि फॉर हमें क्या बताया था मैंने एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स में कि कोई A for all A belong करा जो कि जेड के अंदर, देयर एग्जिस्ट करेगा एक बी जो कि जेड के अंदर ही होगा, और जो बी है वो किसका इनवर्स है, ए का इनवर्स है। देन प्रॉपर्टी के according A star B equal to E होगा, और यहाँ पे स्टार का मतलब है प्लस, तो A plus B equal to zero, अगर बी की वैल्यू क्या आ गई मेरी माइनस ऑफ ए, ठीक है। अब करके देखो, A plus equal to zero minus of A, मतलब ए के अंदर मैं क्या ऐड करूँ कि ज़ीरो आए, माइनस ऑफ ए, तो मेरा जो इनवर्स है वो क्या आ गया, माइनस ऑफ ए। ऑल्सो जो ये इनवर्स है मेरा वो किसके अंदर भी बिलोंग करेगा, जेड के अंदर। अब आपको कैसे पता चला कि ये जेड के अंदर है? देखो मैंने क्या लिया था कि ए मेरा इंटीजर है, राइट। अगर मेरा ए इंटीजर है तो माइनस ऑफ ए भी क्या होगा, इंटीजर। जैसे मैंने वन ले लिया, ए मान लो मेरा वन है, अगर मेरा वन इंटीजर है तो मेरा माइनस वन भी क्या है, इंटीजर है। तो क्या हो गया कि जो मेरा माइनस, अगर ए इंटीजर है तो माइनस ए भी इंटीजर होगा, कि मतलब मेरा एक ए के लिए क्या एग्जिस्ट हो गया, एक बी एग्जिस्ट हो गया जो कि क्या है, इंटीजर है। और जो ये बी होता है वो क्या होता है, ए का इनवर्स। तो आप ये लिख सकते हो ए जो इंटीजर है उसके लिए हमारे एक इनवर्स एग्जिस्ट हो गया, यहाँ पे बी लिखो या फिर ए इनवर्स लिखो, क्योंकि बी की वैल्यू ही है ना ए इनवर्स, तो वो एग्जिस्ट हो गया। तो हमारा क्या हो गया कि यहाँ पे जो हमारा इनवर्स है वो भी क्या कर गया, एग्जिस्ट कर गया। ये ज़रूर ध्यान रखना कि ये आपको ज़रूर देखना है कि वो आइडेंट जो इंटीजर के अंदर ही बिलोंग करना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया हमारा existence of inverse. Last property है, अगर ये बोल देते क्वेश्चन के अंदर कि ये प्रूव करो ये ग्रुप है, तो आप चार प्रॉपर्टी तक छोड़ सकते थे, क्योंकि इन्होंने बोल रखा है कि एबिलियन ग्रुप प्रूव करना है तो हमें कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को भी शो करना होगा। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी तो बहुत ईजी होती है। क्या है, हमें दो एलिमेंट लेने हैं ए और बी जो कि इंटीजर के अंदर बिलोंग कर रहे हैं, और क्या प्रूव करना है कि जो ए स्टार बी है ना वो किसके इक्वल होता है, बी स्टार ए के। यहाँ पे स्टार का क्या मतलब है, प्लस, तो A plus B equal to B plus A है। ऑफ कोर्स सारे के सारे इंटीजर के लिए ये हमारा ट्रू ही है। मान लो मैंने ए की वैल्यू माइनस वन ली और बी की वैल्यू मान लो टू ली है, ठीक है, तो माइनस वन प्लस टू कितना होगा, मेरा वन होगा, और टू माइनस वन भी मेरा वन ही होगा। अगर मैं ए और बी की वैल्यू वन वन ले लूँ ना, सॉरी वन टू ले लूँ, तो इन दोनों का वन प्लस टू भी मेरा थ्री होगा और टू प्लस वन भी मेरा थ्री होगा। तो जो ये हमारी एडिशन के लिए कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी ऑलवेज क्या होती है, सेटिस्फाई होती है। तो लिख देना so commutative property satisfy. Last में लिख देना thus all the properties are satisfy, then we can say that it is an abelian group, क्योंकि पांचों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो गई तो ये हमारा ग्रुप कैसा बन गया, एबिलियन ग्रुप। जो सेकंड क्वेश्चन है वो आप कर लेना, बिल्कुल ईजी है। थर्ड क्वेश्चन में एक है हमारी कंपोजिशन टेबल, तो मैं वहाँ से आपको नेक्स्ट लेक्चर के अंदर करवाऊंगी। Thank you guys for watching my video, please do like and subscribe to my channel. Thank you so much.